जय हिंद छात्रों, मैं Ishar अहमद Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और ये नाम सुन के थोड़ा कंफ्यूजन आया होगा दिमाग में, थोड़ा कंफ्यूज हुए होंगे, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आसानी से समझते हैं। जो क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम यूट्यूब में चल रहा है, हफ्ते में चार दिन, सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज वो वैसा ही चलते रहेगा, उसी पे ही आधारित है आपका क्वेश्चन एयर प्रोग्राम, जो कि सिर्फ और सिर्फ मिलेगा हमारे यूट्यूब हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। अब इसको एक्सेस करने का तरीका भी समझाता हूं, लेकिन उससे पहले याद रखना है इसके फायदे क्या है। इसमें आपके परफॉर्मेंस नजर आएंगे, वो कुछ इस प्रकार से होंगे। देखिए कि जो बच्चा पूरे हफ्ते चार दिन अच्छा परफॉर्म करता है और फर्स्ट रैंक में आता है, तो याद रखिएगा उस बच्चे को मंथली करंट मैगजीन जो है, करंट मैगजीन जो मंथली होती है हमारी आती है Competition Community की, वो मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, ई बुक रीडर के माध्यम से। उसके बाद यहाँ देखिए कि जो बच्चा अगर पूरे महीने भर में परफॉर्म करता है तो उसको पांच टेस्ट सीरीज जो कि आगे आने वाली प्रीलिम्स के लिए Competition Community में हो रही है, तो आपको वो उसका एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा जो बच्चा परफॉर्म करेगा। अब समझते हैं कि ये प्रोग्राम कैसा होगा। तो याद रखिएगा जो बच्चा दो अगर पांच क्वेश्चन सही बनाता है तो उसे दो स्टार मिलेंगे, जो बच्चा सात क्वेश्चन सही बनाता है तो उसको थ्री स्टार, दो बच्चा नौ क्वेश्चन आपका सही बनाता है तो उसको फोर स्टार, जो बच्चा दस के दस सही क्वेश्चंस बनाता है तो उसे फाइव स्टार मिलेंगे। इसी के अकॉर्डिंग ही आपका जो है मेजरमेंट सारा होगा, देन उसके बाद आपका रिजल्ट रिलीज किया जाएगा, ठीक है। और याद रखना है छात्रों कि अगर मोबाइल ऐप डाउनलोड करने के माध्यम से किसी प्रकार से समस्या होगी तो आप क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम में यहाँ देख सकते हैं। क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम के नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका मोबाइल ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे क्लिक करेंगे। देन आप गूगल स्टोर में जाएंगे, गूगल स्टोर में डाउनलोड करना होगा उसे, और डाउनलोड करने के पश्चात आपका क्या होगा, उसमें लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के पश्चात आप देखेंगे कि सामने में आपको क्वेश्चन एयर प्रोग्राम दिखाई देगा। अब जो है आपके लिए चैलेंज आता है, आप दस में से दस क्वेश्चन अगर सही बनाते हैं और आपका अगर आप परफॉर्म करते हैं तो आपको वेबसाइट में आप दिखे जाएंगे, आपका नाम शो करेगा उसमें, ठीक है। जय हिंद छात्रों, मैं Ishar अहमद Competition Community के इस क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप इसी प्रकार अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। एक हमेशा आप लोगों के लिए शुभ विचार आते हैं, एक अनमोल वचन होता है। आचार्य चाणक्य जी यहाँ क्या कहते हैं अपने अनुभव के अनुसार कि निम्नलिखित में से इन प्रयत्नों को हमें करना चाहिए जब हम इस स्थिति में हों। तो देख सकते हैं आप, यहाँ पढ़ के ज़्यादा अच्छे से समझेंगे। आप देख सकते हैं कि जीवन में तीन मंत्र हमेशा याद रखना चाहिए कि आनंद में वचन मत दीजिए कभी भी। अगर आप अति उत्साहित हैं, अति प्रफुल्लित हैं, बहुत ही उत्साहवर्धन रूप से आप अपना जीवन यापन कर रहे हैं, तो किसी को भी जो है वचन ना दीजिए। वचन देंगे अगर उसे पूर्ण नहीं कर पाए तो फिर एक प्रकार से जो है बेइज्जती होगी। देन उसके बाद क्रोध में उत्तर मत दीजिए। हमेशा कहते हैं कि क्रोध में किसी व्यक्ति को उत्तर में नहीं उत्तर नहीं देना चाहिए और कभी भी भैया क्रोधित व्यक्ति के सामने तो जाना भी नहीं चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो है क्रोध में उत्तर मत दीजिए, दुख में निर्णय मत लीजिए, ठीक है, ये अलग अलग है सब याद रखिएगा। दुख में निर्णय मत लीजिए, कभी भी अगर मन उदास है, दुखी हो तो किसी प्रकार सा का कोई भी लाइफ ओरिएंटेड मतलब कि करियर ओरिएंटेड कोई भी चीज़ जो है निर्णय नहीं लेना चाहिए व्यक्ति को। इतना मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को समझ में आया होगा। और ज़्यादा समय ना लेते हुए हमारा भारतीय इतिहास का विषय जो चल रहा है उस पर हम आते हैं। जैसे कि मैं हमेशा बताता हूं कि भारतीय इतिहास हमारा विषय चल रहा है, प्राचीन पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। गुप्तकालीन भारत के बारे में चर्चा हो रही है, जिसमें पांच राजाओं के बारे में पिछली कक्षाओं में अच्छी तरह से चर्चा की गई है, जिसमें कि आप लोगों को बताया गया कि श्रीगुप्त जो है वो संस्थापक रहे हैं गुप्त वंश के, उसके बाद घटोत्कच आते हैं, देन उसके बाद चंद्रगुप्त प्रथम आते हैं, देन समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त के बारे में चर्चा हुई, फिर उसके बाद रामगुप्त के बारे में पढ़ा, फिर उसके बाद बताया कि अगली कक्षा में जो इस कक्षा में आप लोगों को आगे की राजाओं के बारे में प्रशासकों से जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रशासकों से रिलेटेड जो प्रश्न आते हैं वो हम इस सत्र में देखने वाले हैं, ठीक है। आशा करता हूं इतना समझ में आएगा आया होगा। ये गुप्त काल टू का वीडियो है। देन उसके बाद यहाँ देखते हैं कि श्रीगुप्त जो है गुप्त गुप्त वंश के संस्थापक रहे हैं, घटोत्कच के बारे में चर्चा की है। चंद्रगुप्त प्रथम जो कि वास्तविक संस्थापक के रूप में जो गुप्त वंश में सामने आए, इससे पहले वाला वीडियो जो बच्चा नहीं देखा होगा वो जाके उस वीडियो को देखे और जो है अच्छी तरह से एक बार क्विक रिवीजन करके इसमें वापस आए। और जो बच्चा पहली बार इस वीडियो को देख रहा होगा उससे मैं निवेदन करना चाहूंगा, पहले चैनल को सब्सक्राइब करे, बेल आइकन को दबाए, उसके बाद जो क्विक रिविजन फॉर्मेट में आपका स्मार्ट स्टडी बेस्ड सारी चीजें चल रही हैं उसे अच्छी तरह से करें, ठीक है। समुद्रगुप्त के बारे में चर्चा की है कि धरणीबद्ध के रूप में इसने अपने आप को प्रतापी राजा के रूप में शामिल किया। इसकी साम्राज्य विस्तार की नीति बहुत अच्छी थी। इसने जो इन्होंने जो है आपका दक्षिण विजय <clears throat> से लेकर सभी प्रयत्नों पे जो है अपना प्रशासन किया और प्रयाग प्रशस्ति जो कि आपका हरिश्रेण द्वारा लिखित है उसमें जो है इसकी चर, इनकी चर्चा मिलती है। देन उसके बाद यहाँ देख सकते हैं रामगुप्त के बारे में चर्चा मिलती है कि विशाख दत्त ने एक बुक लिखी जिसका नाम था देवी चंद्रगुप्तम, जिसमें इन दोनों की कहानी बताई गई कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने रामगुप्त की हत्या कर दी और देवी जो इनकी बीवी थी, इनकी जो मतलब आपकी धर्मपत्नी थी, उनके साथ विवाह करके प्रशासन अच्छी तरह से चलाया। अब पढ़ेंगे हम चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के बारे में, देन कुमारगुप्त, स्कंदगुप्त, भानुगुप्त और विष्णुगुप्त जो कि आखिरी अंतिम शासक हुआ। उसके बाद हम प्रशासक से जितने भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं पूछे जा सकते हैं और उन सारे तथ्यों को देख के हम जो है आगे बढ़ेंगे। गुप्त काल की आपकी संस्कृति वगैरह के बारे में भी नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, इनका नाम क्यों पड़ा। याद रखिएगा कि शकों को पराजित करके इन्होंने अपनी उपाधि धारण की, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। और दूसरी बात यह है कि इन्होंने <coughs> क्षमा चाहूंगा, थोड़ा गला थोड़ा खराब है, कि रामगुप्त की हत्या करके शासन में मतलब अपनी राजगद्दी ही संभाली और एक उनकी ध्रुव स्वामिनी जो कि रामगुप्त की बीवी थी उनके साथ इनका विवाह हुआ और जो है आपका इन्होंने अपना प्रशासन संभाला। इनकी साम्राज्य विस्तार की नीति इतनी व्यापक थी कि जिस प्रकार हमने पढ़ा था हर्यक वंश में बिंबिसार ने आपका मैत्री नीति, वैवाहिक नीति और आपका आ, मैत्री नीति, वैवाहिक नीति और एक नीति और थी ना भाई, साम्राज्य विस्तार की नीति, मैत्री नीति, वैवाहिक नीति और युद्ध की नीति। युद्ध की नीति निकल नहीं रही थी, क्षमा चाहूंगा। तो ये सारी नीतियों का भी इन्होंने भी प्रतिपादन किया और अपने साम्राज्य का विस्तार किया। हमें इनकी वैवाहिक, वैवाहिक नीति भी देखेंगे आगे, लेकिन याद रखिएगा कि दस गणराज्यों को, दस गणराज्यों को हराकर इन्होंने गणारी की उपाधि भी धारण की। उसके पश्चात आपका परम भागवत की उपाधि भी धारण करते हैं। यहाँ देख सकते हैं कि वह आपका वैष्णव संप्रदाय के अनुयायी थे और इन्होंने जो है आपका परम भागवत की उपाधि धारण की, ठीक है। गुरु और आपका गुप्त शासकों की राजधानी पाटलिपुत्र थी, लेकिन दूसरी राजधानी इन्होंने बनाई आपका कहाँ, आपका उज्जैनी में, यहाँ दिखाया होगा देखिए, ठीक है, उज्जैनी में इन्होंने अपनी दूसरी राजधानी बनाई। तो इस प्रकार की इनकी नीति थी और इनके दरबार में नवरत्न थे जिनके बारे में चर्चा करेंगे। अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग अपनी रुचि रखने वाले नवरत्न इनके दरबार में, इन्हीं के दरबार की वजह से जो है गुप्त शासनकाल जो आपका एक स्वर्णिम रूप से जो है सामने आता है, ठीक है, या इसे स्वर्णकाल कहा जाता है। तो अपनी पुत्री का प्रभावती का विवाह किससे कराया, वाकाटक नरेश आपका रुद्रसेन से। इसीलिए जो है आपका रुद्रसेन जो है वो उनका निधन हो गया। उसके पश्चात जो है आपका बोर्ड महोदय नाराज हो गए हैं, ठीक है, रुद्रसेन का निधन हो गया और उसी के पश्चात वाकाटक वाला क्षेत्र भी जो है किसके क्षेत्र अंतर्गत आ गया आपका चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के कारण में, है ना। उसके बाद आपका चीनी यात्री फाह्यान याद रखना है। चीनी यानी यात्री फाह्यान लगभग 16 वर्षों तक के इनके शासन, इसके इनके दरबार में रहा और जो है आपका बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। और इसकी याद रखना है कि गुप्त वंश जो है सभी धर्मों के प्रति क्या था, सहिष्णु रहा है, ठीक। तो इतने वन लाइनर फैक्ट्स हमें याद रखना जरूरी है। दिल्ली का महलौरी, महरौली जो मतलब आपका लौह स्तंभ है वो आपका चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य से संबंधित है, ठीक। उसके बाद नवरत्न की चर्चा करें तो आइए अगले पेज में देखते हैं हम कि नवरत्न जो है Kalidas most important famous Bharat के शेक्सपियर जो है इन्हीं के आपके मतलब दरबार में थे। उसके बाद धन्वंतरी आयुर्विज्ञान से संबंधित है, अमर सिंह हो गया, क्षणपक हो गया, क्षणपक जो है ये आपके ज्योतिष से संबंधित विद्वान रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इतने जो आपके नवरत्न इनके इनके शासनकाल में थे, तो इन, ये और इनकी रचनाओं से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो याद रखना अनिवार्य है, इन्हें याद रखना अनिवार्य है क्योंकि सीधा प्रश्न पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन सा नवरत्नों में शामिल नहीं है, मतलब चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के नवरत्नों में में सम्मिलित नहीं है। बहुत सारे नाम दे देगा और तीन नाम दे देगा और आपका ऑप्शन में एलिमिनेट करना पड़ेगा, तो याद करना अनिवार्य है इसे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुमारगुप्त के बारे में पढ़ें तो कुमारगुप्त से मोस्ट इंपॉर्टेंट हर एक शासन शासक के बारे में इंपॉर्टेंट चीजें याद रख लीजिए, इससे प्रश्न आपसे नहीं छूटेगा। जैसे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बारे में ज्यादा याद रखना है, नवरत्न याद रखने हैं, उसका उनकी जो है प्रभावती का विवाह हुआ, ये सब सारी चीजें याद रखना है। देन या इसमें याद रखना है कि कुमारगुप्त से मोस्ट इंपॉर्टेंट नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय का <clears throat> जो है निर्माण किसने कराया था, कुमारगुप्त, मतलब कि बौद्ध शिक्षा का बहुत बड़ा संकेंद्रण रहा वो आपका नालंदा विश्वविद्यालय। और याद रखना है छात्रों के यहाँ से प्रश्न हमेशा पूछता है, ठीक है। सबसे ज्यादा अगर अभिलेख किसी के मिले हैं तो आपके कुमार गुप्त के मिले हैं, ठीक है। उसके बाद मुद्राएं भी मिली है, इसी की मिली है। अश्वमेध यज्ञ करवाने वाला शासक कुमार गुप्त था और इसने अपनी उपाधि धारण की थी आपका महेंद्रादित्य की, ठीक है, यही कहीं दिया होगा, तो महेंद्रादित्य की उपाधि इसने धारण की थी। आगे बढ़ते हैं, ये <coughs> सॉरी, स्कंदगुप्त। अब स्कंदगुप्त के इसमें याद करने वाली क्या चीज है, सब शासकों से कुछ ना कुछ आपको एक स्पेसिफिक चीजें मिलेंगे। स्कंदगुप्त के शासनकाल में हुणों का सबसे ज्यादा आक्रमण हुआ, हुणों का आक्रमण हुआ और हुणों को पराजित करके निष्कासित भी किसने किया, आपका स्कंदगुप्त ने। तो हुणों को पराजित कर भारत से निष्कासित किया। इतिहास में जो है आपका मलेच्छ कहे जाने वाले, मलेच्छ कहा जाता था किनको, हुणों को, ठीक है, जो आपका आक्रमण करने के कारण चर्चित थे। जूनागढ़, जूनागढ़ अभिलेख का जीर्णोद्धार भी इसने कराया था आपका सुदर्शन झील के किनारे, तो ये भी याद रखना है। फिर उसके बाद है ये आपके इससे रिलेटेड अभिलेख है, भीतरी गांव के अभिलेख है ना, भीतरी गांव अभिलेख से पता चलता है कि हुणों का आक्रमण, हुणों को जो है मार के भगाया था स्कंदगुप्त ने, ठीक है, इससे प्रश्न पूछा जाता है। इंदौर ताम्रपत्र हो गया, जूनागढ़ अभिलेख हो गया, गिरनार पर्वत वाला क्षेत्र बताया, सुदर्शन झील वाला, इसका पुनरुद्धार कराया, ठीक है, तो इसे याद रखना अनिवार्य है। भानुगुप्त, अब फिर से इनके लिए क्या याद रखना जरूरी है, भानुगुप्त से याद रखना है एरण अभिलेख। एरण अभिलेख से प्राप्त पता चलता है कि आपका पहली बार सती होने का उल्लेख, ठीक है, तो भानुगुप्त का एरण अभिलेख, ठीक है। विष्णुगुप्त जो है अंतिम शासक, इसके बारे में ज्यादा पढ़ने का मतलब नहीं है। अब स्टार्ट करते हैं हम हमारा प्रश्न। ये ब्लैंक पेज था, ठीक है, यहाँ से प्रश्न प्रारंभ होता है। क्वेश्चन एक है कि कौन सा राजवंश हुणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ, ठीक है, which dynasty was a greatly disturbed by the invention of the आपका हुन्स, है ना। तो ये याद रखना है कि सबसे ज्यादा अगर कोई प्रभावित हुआ है तो कौन रहा है आपका गुप्त शासक, ठीक है भाई। देखना है इंग्लिश में थोड़ा मेरा समझ जाना इंग्लिश मीडियम वाले, ठीक है, <laughs> थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। उसके बाद ये है आपका प्रश्न क्रमांक दो, हुणों ने भारत पर आक्रमण किया था, ठीक है भाई, कब किया था देख लेते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, कुमारगुप्त प्रथम के शासनकाल में, स्कंदगुप्त के शासनकाल में या बुद्धगुप्त के शासनकाल में। आंसर लगाओ, आंसर लगाओ। स्कंदगुप्त के शासनकाल में, ठीक है। <coughs> सॉरी, थोड़ा गला आज थोड़ा सा खराब है, तबीयत थोड़ी सी नासाज है, ठीक है। उसके बाद है किस अभिलेख से ज्ञात होता है कि स्कंदगुप्त ने हुणों को पराजित किया, बताया हूं थोड़ी देर पहले। भीतरी गांव का अभिलेख जो है, भीतरी स्तंभ लेख जो है आपका, जो कि कहाँ है, मध्य प्रदेश में है, उसमें पता चलता है कि आपका गुप्त स्कंदगुप्त ने किसको हराया था, हुणों को हराया था और भारत से निष्कासित किया था, ठीक है, क्लियर है इतना। आगे बढ़े, फिर उसके बाद है प्रश्न क्रमांक चार, रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? सबसे पहले तो याद रखो, रजत सिक्का जो है वो चंद्रगुप्त द्वितीय ने चालू कराया था और इसी को ही रूपक कहा जाता था। क्या कहा जाता था? रूपक सिक्के ही कहा जाता था। इसे ही गुप्त शासनकाल में अगर रजत सिक्के को क्या कहा जाता था आपका? रूपक सिक्का। तो आपका रजत सिक्का मतलब क्या होता है? सिल्वर कॉइन्स, ठीक है। तो आपका कौन चालू किया? चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़े, प्रसिद्ध प्रश्न क्रमांक पांच, ठीक, प्रसिद्ध चीनी यात्री फाह्यान ने किसके किसने शासनकाल में भारत में आया था? ये गलत लिखा गया भाई, किसके शासनकाल में भारत आया था? सोलह साल रहा बताया था, किसके शासनकाल में आया था? तुरंत आंसर लगाओ। तो आपका चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के शासनकाल में कौन आया था? चीनी यात्री फाह्यान, ठीक। इसके बाद पढ़ेंगे वर्धन वंश, उसमें मिलेगा आपको फाह्यान का वो, अरे एक और चीनी यात्री है ना, क्या नाम है भाई उसका? वेनसांग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? ठीक है भाई, देख लेते हैं। कुमार गुप्त प्रथम मंदसौर अभिलेख बिल्कुल सही है। पतिक तक्षशिला अभिलेख, प्रभावती गुप्ता उदयगिरी गुहा, समुद्रगुप्त का एरण सही है, ठीक है। उसके बाद है आपका पतिक, पतिक और इसमें कंफ्यूजन आ रहा है तो इसको अगर मैं सही लेता हूं तो यही आंसर होना चाहिए इसका, ठीक है, यही इसका आंसर होगा, ठीक है। प्रभावी गुप्ता उदयगिरी गुहा अभिलेख, तो प्रभावती गुप्ता उदयगिरी गुहा अभिलेख ऐसा कुछ तो नहीं मिलता है, समुद्रगुप्त का मिलता है एरण अभिलेख आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करिए, ठीक है भाई। <coughs> ओहो हो हो, शासक एवं उस उनकी रानियों के बारे में चर्चा है, आइए भाई देखते हैं। चंद्रगुप्त, ओके, तो रानी कौन है? देव दत्ता देवी से चंद्रगुप्त का तो नहीं हुआ है, कुबेर नागा से तो नहीं हुआ, नहीं हुआ है। कुमार देवी, हाँ लिच्छवी रानी आपका कुमार देवी से विवाह हुआ है, तो एक का थ्री होगा। कहाँ दिख रहा है एक का थ्री? ये रहा हमारा आंसर मिल गया, ये रहा इसका आंसर आपका। क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त का विवाह दत्ता देवी से हुआ है, ये तो सही है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हो जाएगा आपका? कुबेर नागा से हुआ चंद्रगुप्त द्वितीय का, और कुमार गुप्त प्रथम का अनंत अनंत देवी, ठीक है।
आप बोलोगे चंद्रगुप्त द्वितीय का सर कुबेर नागा से? अरे भाई पहले एक शासक लोग बहुत सारे शादी करते थे, ठीक है। अब तो शासक लोग मतलब ठीक है आगे नहीं जाते, है ना, शासक लोग के बारे में चर्चा नहीं करते। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है प्रश्न क्रमांक आठ, निम्नलिखित में से किसका प्राचीन भारत में आयुर्वेद शास्त्र से संबंध नहीं है? ओके ठीक है, धन्वंतरी का है आयुर्वेद शास्त्र से, भास्कराचार्य, भास्कराचार्य, हाँ भास्कराचार्य का ही तो नहीं है भाई। भास्कराचार्य खगोल शास्त्री रहे हैं, खगोल विज्ञान के मतलब आपके ज्ञाता रहे हैं और गणितज्ञ रहे हैं, तो भास्कराचार्य याद रखना है। चरक जो है आपके आयुर्वेद, सुश्रुत भी आयुर्वेद सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लीलावती के लेखक, यही लीला लीलावती के लेखक है भास्कराचार्य। लीलावती क्या है आपका? भास्कराचार्य द्वारा लिखित बुक है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। ये चंद्रगुप्त के नौ रत्नों में से निम्न में से कौन सा फलित ज्योतिष से संबंधित था? ओके ठीक है, ओके ओके ठीक है, देख लेते हैं। छपणक बताया था ना, छपणक जो है आपका फल ज्योतिष से संबंधित है, तो फलित ज्योतिष से संबंधित कौन है? छपणक। कालिदास किसके शासनकाल में थे? चंद्रगुप्त द्वितीय शासनकाल में थे कालिदास का, सॉरी कालिदास, चालीदास नहीं कालिदास। अधोलिखित में कौन गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा है? गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा दिनार, याद रखना है, ठीक है आपका दिनार। आगे बढ़ते हैं। गुप्तकालीन रजत मुद्राओं का नाम दिया गया रूपक, बताया था ना भाई, गुप्तकालीन रजत मुद्राओं का नाम क्या होता है? रूपक होता है, ठीक। आगे बढ़े, सूची एक को सूची दो से मिलाइए। ओके मिला देते हैं भाई। सम्राट, ठीक है, विरुद्ध, किसके विरुद्ध लड़े हैं? पराक्रमांक, प्रियदर्शनी, ये विरुद्ध विरुद्ध नहीं होगा भाई, ठीक है, गलत लिखा है अगेंस्ट। देखो इस प्रश्न को सही सही तरीके से बनाते हैं। अशोक को क्या बताया था? सम्राट अशोक को प्रियदर्शनी, ठीक है, देवनाम प्रियदर्शनी पढ़ते थे ना भाई, तो ए का टू होगा आंसर, ठीक है। ये देखो मिल गया, ठीक है। तो कहीं कहीं क्या होता है मिस्टेक हो जाता है, उसको पकड़ना भी है। समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त को चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य बोलते थे, ये तो मालूम है मेरे को, तो सी का फोर होगा, तो सी का फोर दिख रहा है यहाँ, बिल्कुल यही आंसर सही है। इसको फिर उसके बाद क्या हो जाएगा आपका, सी का फोर हो गया तो टू का वन हो जाएगा। पराक्रम, बहुत सारी उपाधि धारण थी जी सब कोई को, तो इस प्रकार से जो जो याद है उससे क्या बोलते हैं रिलेट करना है आप लोगों को, कंफ्यूज नहीं होना, क्वेश्चन देख के घबराना नहीं है, ठीक है। कितना सारा चीज कैसे याद करें सर, अरे भाई कुछ तो याद होगा उसमें, तो कोरिलेट करना आना चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर ये होगा। आगे बढ़ते हैं भाई, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए, ठीक है भाई पढ़ लेते हैं।
गुप्त सम्राट स्वयं के लिए दैवीय अधिकारों का दावा करते थे, बिल्कुल सही है, करते थे। ये प्रश्न कराया हुआ है क्या भाई? कोई बात नहीं। उनका प्रशासन नितांत केंद्रीकृत था, बिल्कुल नहीं था केंद्रीकृत। क्या करते थे? भूदान परंपराओं में विभक्त तथा ब्राह्मणों को सबसे ज्यादा दान देते थे, केंद्रीकृत प्रशासन नहीं था इनका, ठीक है। उन्हें भूमिदान की परंपरा का विस्तार था, तो एक और तीन सही हो जाएगा भाई, ठीक है। आशा करता हूँ इतनी सारी बातें आप लोगों को समझ में आई होगी। अब जो है आप लोगों से पूछा गया प्रश्न ये रहा, गुप्त वंश ने खाली स्थान अवधि में शासन किया था। तो याद रखना है प्यारे बच्चों, गुप्त वंश ने आपका तीन सौ तीन सौ उन्नीस से पाँच सौ ईस्वी तक के जो है आपका शासन किया था, जो कि एक बहुत ही व्यापक शासन काल रहा है, ठीक है। उसके बाद आगे आज का प्रश्न, आज का प्रश्न उसकी कुछ इस प्रकार से है प्यारे बच्चों, ठीक है। क्षमा चाहूंगा, थोड़ा सा फ्लो में आ जाते हैं तो ये इंग्लिश मीडियम वाले देख सकते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए एवं नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए, ठीक। यह है आपका संवत स्तर है और किस समय की गणना है, ये रहा आज का प्रश्न। तो आपका विक्रम संवत कब बना, शक संवत कब बना, गुप्त संवत कब बना और कली संवत कब बना, ये मैं करा चुका हूँ। तो बिल्कुल सोच और समझ के इस प्रश्न को बनाना है। ये आप लोगों का आज का टास्क है और ऑप्शन जो है आप लोगों को कुछ इस प्रकार से है, इसका ऑप्शन आप लोगों को देना है कमेंट बॉक्स में। बहुत सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं, लेकिन जो बच्चे देख रहे हैं उनका आंसर नहीं आ रहा है। मैं उनसे निवेदन करना चाहूँगा कि ज़रूर उसका आंसर जो है वो दें। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।